सो हाई दोस्तों मैं आपका मेकेनिकल परधान फिर से एक बार इंफॉर्मेटिव वीडियो लेके आया हूँ और ये इंफॉर्मेटिव वीडियो इंडस्ट्री लेबल में जो भी बन्दा में एंट्री करता है तो बहुत ही हल्पुल होने वाले हैं वीडियो तो चलिए बिनन टाइम बेस्ट किये, स्टार्ट करते हैं बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जिनको नट बोर्ड पहचानने नहीं आता हूँ उस उनके लिए हेलफुल होने वाले वीडियो इसमें हम ये पता करेंगे कि नट को कैसे पहचाने और नट कितने प्रखार कहते हैं पहले नट है वो है CRS नाम सही पता चल भाएन निंट में पहना है ये कालए है इसलिए इसको और पहना है ये क्या करता है ये प्रोटेक्ट करता है कि होताहिनी है उसको ईप्रोटेट cameí कहीं नहीं देख़ा हूँ हो गया की नट से जो है लगे होते हैं बट उसके अण वाला एज जो होता है वो लिकला होता है कि हां प्रॉड हो इस पर च्राप्फूल जो है बंदे जो है स्क्रैचेस बंदों को खैस लग सकता है तो जाद तर सबस्ते जाद मैं एक्जांपल में जो आटो वहिकल में, आटो को आप देखोंगे, आटो में, मैक्सिमूम जो है, जो बाहर जो थ्रेड वाले बोल्ट्स निकले होता है, उस पर ये कैपनेट लगा होता है, या फिक ग्रिल लगी होती है, फिक ग्रिल पर हम प्रोटेक्शन चल लाए कि हमारा हमारे हाथ-पेर, जो भी आदमी हुमन जो है अगर कहीं इसको हांस टाच करना हो तो सेफ रहे इसके वज़े से हम कैपनेट यूज करते हैं यहां लिखा भी प्रोटेक्ट बोल्ट थ्रेड्स अंडरनेट वाइल प्रेजेंटिंग और क्लीन अपियरेंस ऑल्सो कैंड प्रिवेंट इसकीन एंड क्लोड को भी फ्रॉम स्नागिंग ऑन सार पेज सार पेज जहां निकला होता है उसको प्रोटेक्ट करने के लिए हम कैपनेट यूज करते हैं दूसरा जो है उसको बोलते हैं वीग नट का मतलब समझ में आ गया कि मतलब पंक ये पंक निकले हैं इसके लिए विंग नट यही सेप जैसा होगा वैसा नाम उसका पड़ गया तो सो ज्यादा कन्फूजन होने की दोस्तों जरूरत नहीं है जैसा सेप ऐसा नाम लीजिए विंग नट हो गया दोनों साइड से निकला हुआ पंक इसलिए हम इसको विंग नट बोलते हैं खुल ओर बन जी इसमें मैक्सिममम पराने की जरुड़ नहीं परता है। से तुसरा है दूसा है जैम नट का दूसरा नाम भी लॉक मतंट होनी यह टीन होता है रहा कट जिसको लोग होता है इसलिए भूट से पॉलते हैं नोहीं कि सीडिले चुच मुटmind को जो हैक्स नट होत कि आइडी जादा हो और थिकिनस कम हो उसको लॉकनट या जैमने बोल सकते हैं तीसरा है फ्लाइंज नट में मैं बता दूंगी फ्लाइंज नट हम यूज इसलिए करते हैं कि हमारे जब पहले जमाने में क्या था कि हम वासर लगा के फिर नट टाइट करते थे अब इसमें क्य परपस को फुल्फिल करता है इवनली डिस्टर्बिंग दलोड इक्वली महला पर लोड भी प्रवाइड करेगा चारो साइट से और टिपिकली यूज इन दा आटोमोटिव सेक्टर होना एक्जास्ते मैक्सिमम यूज होता है जो यह आटोमोटिक से आटोमोटिव सेक्टर में सो व्यूज होता है मतलब ही यूज होता है कि कपल यूज बांदे के लिए स्ट उरd के यह आपसा पतर है connecting के लिए यूज करते हैं दो थ्रेट्स को हम अगला नट है नाइलोग नट में हम क्या करते हैं इसमें हम नाइलोन इंसर्ट डालते हैं यह नाइलोन इस तर्ट है इसको इसलिए डालते हैं कि सटेन फोर्स लगे फिर वह वहाँ पर टाइट हो फिटमेंट म होते हैं नाईलोन वासर पढ़ने के वज़ों इंसर्ट करेंट खु 그게 करता है डिबंग इसलिए कि रिजादा होता है ए यह आईलोग नियंट क्या तो नाइलॉन वासल जो X pen करती है और क्या होता है वहाँ से खुलने का असानी से chances होता है वहाँ पर हम दूसरे एंट यूज खरते हैं वह को बताएंगे हमापको तीसरा जो हमारा next है रहुक है V tilted nt है sqoare jaysa को से देखे இAMع जैसा है वैसा ही उसका नाम लेते हैं इसका स्क्वयर से फरेंए कि अधला हमारा जो नट है वह slotted isलोट कुम है है इसलीए पर кटे गुए है इसलिए का यहनुआ है और हेक्स नेड़ कर जाते हैं तो हम इसको slotted net बोलते हैं लिखा है secure using a quarter pin quarter pin और wire the prevent rotation rotation मलब होमने से बचाने के लिए हम जो quarter pin में हम यूज करते हैं इसे हम typically use the application where the vibration is the consistent thread जहां पर vibration ज़्यादा होती है वहाँ पर हम इसको यूज करते हैं हम क्या करते हैं quarter pin लगा के इसको lock करते हैं इसको lock करने के परपस होता है इसके अगला है इसको lock करते हैं अगला है मारा कैसल नट का यह एक नया वर्जन है मतलब एक तरसे देखिए क्या था उधर से यहां पर यह एंगल जो नहीं था और इसमें यह कैसल का मतलब ही होता है है एक खिला नुमा यह क्वीन का सरताज देखोगे ताज देखोगे राजा का ताज देखोगे वह भी इसी तरह होता है क्राउन क्राउन नुमा होता है हम इसको appetizer Box पौलते है कैसल नट और कैसल नट और कैसल नट और स्लाटेचिंट का फांचन सेम है Mana जिमेत्रिकीली जाए इसका नाम हम कैसल नट पूलते हैं और सेकंड जा हमने बोला था नैलोपदожет जाहां उज вып — राख ये ज्यादा होती है एंपरेचर ज्यादा होता है वहाँ पर हम नाइलोग नट को यूज नहीं कर सकते हैं वहाँ पर हम इसको पीटी नट यूज करें पीटी नट मालब प्रीविलिंग टॉर्क नट इसमें नाइलोड वाजसर नहीं पड़ा होता है नाइलेट यह मेटलिक में हम पर देखो यह आप टेपर एंगल होता है टेपर एंगल होता है माउथ पे माउथ पे आप देखोगे इंप्रेशन पड़ा होता है तो हम उसको इसली देख के हम बता सकते हैं यह पीटी नट है प्रिविलिंग टॉर्क नट इसको बहुते हैं ठीक तो दोस्तों थैंक यू सो मच फॉर वाचिंग दिस वीडियो अन मेकनिकल प्रधान यूटूब चैनल ऐसी इंफॉर्मेटी वीडियो जानने के लिए इंफॉर्मिशन पाने के लिए हमारे चैनल को लाइक एंड सब्स्क्राइब और सेयर करना ना बुले थैंक यू सो मच ऐसी इंफॉर्मेटी वीडियो लाता रहूँगा और आपके ग्यान को बढ़ाता रहूँगा